गुड मॉर्निंग थर्ड क्लास बेटा, हम लोगों ने HindiGr में चैप्टर 16 पढ़ा था, जो था हमारा पत्र लेख, लेखन, है ना, जिसको हम लोग इंग्लिश में लेटर राइटिंग भी कहते हैं। तो चैप्टर नंबर 16 हमने पढ़ा था, जिसमें मैंने आपको अलग-अलग तरह से पत्र लिखना सिखाया था कि अगर आप किसी स्कूल को पत्र लिख रहे हैं तो आप कैसे लिखेंगे, और अगर आप अपने दोस्तों को या अपने रिश्तेदारों को पत्र लिख रहे हैं तो आप कैसे लिखेंगे। तो पत्र लिखना हमने सीख लिया था लाइव क्लास के टाइम पे। अभी इस वीडियो में मैं आप लोग को बता दूँगी कि आपको होमवर्क में कौन-कौन से पत्र अपने नोटबुक में करने हैं, और साथ ही मैं एक बार वो पत्र आपको फिर से समझा भी दूँगी। तो देखो, पहला पत्र जो आपको करना है वो, वो है ये वाला, ठीक है, अवकाश के लिए आवेदन पत्र। यानी इसमें आपको क्या करना है, अ-, अवकाश मतलब क्या होता है, छुट्टी, है ना। तो आपको छुट्टी लेनी है, तो छुट्टी लेने के लिए आप अपने स्कूल में एप्लीकेशन लिख रहे हो। कैसे लिखोगे आप? सबसे पहले आप लिखोगे सेवा में, ठीक है। फिर सेवा में लिखने के बाद आप क्या लिखोगे, श्रीमान प्रधानाचार्य जी, ठीक है। आप अपने प्रिंसिपल को लिख रहे हैं तो आप लिखेंगे सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य जी। अब देखो यहाँ पर सेंट पब्लिक स्कूल है, लेकिन आप इसको कट कर देंगे और यहाँ आप अपने स्कूल का नाम लिखेंगे, जो कि क्या है, आपके स्कूल का नाम क्या है, Rajasthan childrens academy, ठीक है। तो इस तरह आप अपने स्कूल का नाम लिखेंगे। फिर देखो यहाँ दिल्ली लिखा है, लेकिन आप दिल्ली नहीं लिखकर क्या लिखोगे, आपकी स्कूल कहाँ है, जयपुर में है, तो आप यहाँ पर जयपुर लिख दोगे, ठीक है। फिर आप लिखोगे महोदय, निवेदन है कि मैं तीन दिन से मलेरिया ज्वर से पीड़ित हूँ। तो अब आप अपने स्कूल के प्रधानाचार्य जी को यानी प्रिंसिपल को बता रहे हो कि आप, आप उनसे निवेदन कर रहे हो कि तीन दिन से आपको क्या हो रखा है, मलेरिया हो रखा है, और चिकित्सक ने मुझे तीन दिन तक विश्राम करने का परामर्श दिया है। और चिकित्सक ने यानी, यानी कि डॉक्टर ने, डॉक्टर ने आपको तीन दिन तक विश्राम करने का यानी रेस्ट करने के लिए कहा है। अतः आपसे अनुरोध है कि मुझे दिनांक, अब देखो आप यहाँ पे डेट लिखोगे कि कितने, कौन सी डेट से कौन सी डेट तक के लिए आपको छुट्टी चाहिए। तो आप लिखोगे मुझे दिनांक 16 फरवरी 2021 से आपको कब तक के लिए चाहिए, क्योंकि आपको तीन दिन का आराम बोला है, तो 16 तारीख का आराम, 17 तारीख को आराम और 18 तारीख का आराम, आपको तीन दिन की छुट्टी चाहिए। तो 16 फरवरी से 18 फरवरी 2021 तक का अवकाश देने की कृपा करें। फिर आप धन्यवाद लिखोगे। धन्यवाद के बाद आप दि-, दिनांक मतलब डेट, जिस दिन आप लिख रहे हो उस दिन का डेट लिख दो। जैसे मान लो आप 16 फरवरी को लिख रहे हो तो 16 फरवरी 2021। आपका आज्ञाकारी शिष्य, अगर आप लड़का हैं तब तो आप लिखेंगे आपका आज्ञाकारी शिष्य, और अगर आप लड़की हैं तो आप क्या लिखेंगे, आपकी आज्ञाकारी शिष्या। ठीक है? अगर ध्यान रखना, अगर आप लड़के हो तो आप सिर्फ़ इतना लिखोगे आपका आज्ञाकारी शिष्य, और अगर आप लड़की हैं तब आप सिर्फ़ इतना लिखेंगे आपकी आज्ञाकारी शिष्या। फिर यहाँ पर आप लोग अपना नाम लिख देंगे, ठीक है? आपका नाम लिखेंगे और फिर आप नीचे अपनी क्लास लिख देंगे। तो इस तरह आपने अपने स्कूल को पत्र लिखा है और आपने बताया है कि आप बीमार होने के कारण स्कूल नहीं आ पाओगे। कब से कब तक? 16 फरवरी 2021 से लेकर 18 फरवरी 2021 तक आप स्कूल नहीं आ पाओगे। ठीक है, ध्यान रखना, डेट आपको उस दिन की डालनी है जिस दिन आप लिख रहे हो लेटर, और आपका आज्ञाकारी शिष्य लिखना अगर आप लड़का हैं तो, और लड़की हैं तो आप लिखेंगे आपकी आज्ञाकारी शिष्या। फिर आप लोग अपना नाम लिख देंगे और लास्ट में अपनी कक्षा लिख देंगे। तो इस तरह आपने अपने प्रिंसिपल को लेटर लिख दिया कि आप नहीं आ पाएँगे क्योंकि आप ज्वर से पीड़ित हैं, यानी आप लोगों आपको बुखार आ रखा है। तो एक तो ये पत्र आप अपने नोटबुक में करेंगे, इसके अलावा आपको ये वाला पत्र करना है, अपने मामा जी को उपहार के लिए धन्यवाद पत्र लिखना है कि आपके मामा जी ने आपके लिए गिफ्ट भेजा था, उपहार भेजा था, और अब आप अपने मामा जी को एक लेटर लिख रहे हैं जिसमें कि आप उनको धन्यवाद दे रहे हैं, यानी कि thank you कह रहे हैं गिफ्ट के लिए। ठीक है, तो आप क्या करोगे, सबसे पहले तो आपके मामा जी का एड्रेस लिखोगे यहाँ पर, और उसके बाद आप लिखोगे पूजनीय मामा जी। हमने पढ़ा था ना कि जब भी हम किसी बड़े को लेटर लिखते हैं, अपने किसी रिश्तेदार को जो कि हमसे बड़े हैं उनको लेटर लिखते हैं, तो हम पहले उनको पूज्य पूज्य कहते हैं, साथ ही साथ उनको प्रणाम भी कहते हैं, है ना। तो हमने लिखा पूजनीय मामा जी सादर अभिवादन, या फिर आप लिख सकते हैं प्रणाम। आपने मेरे जन्मदिन पर मेरे लिए एक सुंदर घड़ी उपहार स्वरूप भेजा, जिसे पाकर मेरी खुशी का ठिकाना ना रहा। अब आप अपने मामा जी को कह रहे हो कि आपने जो मेरे जन्मदिन पे मुझे एक सुंदर सी घड़ी दी थी गिफ्ट में, वो मुझे मिल गई और उसको पाकर मुझे मेरी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। सभी को आपका भेजा हुआ उपहार बहुत पसंद आया। अब आप अपने मामा जी को कह रहे हो कि जो आपने जो गिफ्ट भेजा था वो सभी लोगों को बहुत पसंद आया। मैं आपका उपहार संभाल कर रखूँगी। अब देखो, अगर आप लड़की हो तब तो आप लिखोगे मैं आपका उपहार संभाल कर रखूँगी, पर अगर आप लड़का हो तब आप क्या लिखोगे कि मैं आपका उपहार संभाल कर रखूँगा। ठीक है, लड़की हो तब तो आप रखूँगी लिखोगे और लड़का हो तब रखूँगा लिखोगे। मामा जी को मेरा प्रणाम, मामी जी को मेरा प्रणाम कहना। अब क्योंकि आप मामा जी को तो ऑलरेडी प्रणाम कर चुके हो, लेकिन लेटर में आप अपनी मामी जी को भी प्रणाम कहोगे और रीता को प्यार देना। और जो आपके मामा मामी का जो भी बच्चा है, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो, उसका नाम यहाँ पर लिखकर और उनको कह देना कि उसको प्यार देना। आपकी आज्ञा, आपकी प्यारी भांजी। अब अब अगर आप लड़की हो तब तो भांजी कहोगी खुद को, और अगर आप लड़का हो तो आप क्या कहोगे, आपका प्यारा भांजा।
ठीक है, अगर लड़की हो तब तो आपकी प्यारी भांजी, और अगर लड़का हो तो आपका प्यारा भांजा। फिर यहाँ पर आप अपना नाम लिख देंगे, आपका नाम, ठीक है। ध्यान रखना, जहाँ पर लड़की लिखी हुई है और आप लड़का हो तो आपको उसको चेंज करना है, जैसे रखूँगी की जगह रखूँगा करना है अगर आप लड़का हो तो, और यहाँ पर आपकी प्यारी भांजी की जगह आपका प्यारा भांजा करना पड़ेगा, और नीचे आप लोगों को अपना नाम लिखना होगा, ठीक है। तो बस ये दो पत्र हैं जो कि आप लोगों को अपने नोटबुक में करना है, और इन दो पत्रों को ही याद भी करना है, ठीक है। इन दोनों में से एक पत्र ही आपके एग्जाम में आएगा, तो ये दोनों पत्र आप कंप्लीट कर लेना। एक पत्र तो हमने वो देखा जिसमें हमने स्कूल में पत्र लिखा है, क्यों लिखा है? क्योंकि हमें अवकाश चाहिए था, छुट्टी चाहिए थी। और जो दूसरा पत्र है वो पत्र हमने अपने मामा जी को लिखा है, क्यों लिखा है? क्योंकि हम उन्हें धन्यवाद कह रहे हैं, जो उपहार उन्होंने हमारे को भेजा उसके लिए हम उन्हें धन्यवाद कह रहे हैं। तो इस तरह दोनों दोनों टाइप के लेटर का एक एक एग्जाम्पल आपके पास हो गया है। ये दोनों लेटर अपने नोटबुक में आप लोग कंप्लीट कर लीजिएगा। मिलेंगे फिर हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास में। Till then bye, take care.